हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड जैसा कि हमने आपके साथ पहले एक प्रॉमिस किया था कि आप सबके लिए हम एक special Himachal Pradesh and Indian GK से रिगार्डिंग एक स्पेशल सीरीज़ आपके पास लेकर आएँगे, जिसमें आपको जो है हिमाचल जीके से रिगार्डिंग क्वेश्चंस, Indian GK से रिगार्डिंग क्वेश्चन जो कॉन्टिन्यूसली डेली हम स्टडी किया करेंगे। तो आज उसी की फर्स्ट सीरीज़ हम आपके पास लेकर आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में आज जो हम क्वेश्चंस लेकर आए हैं वो आपके पास हिमाचल प्रदेश के इतिहास से रिगार्डिंग है। इसमें जो हिमाचल प्रदेश का इतिहास के सोर्सेज हैं वो कहाँ-कहाँ से आपको मिले हैं, उससे रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहाँ पे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, 10 से 12 क्वेश्चन। ठीक है, चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, चंबा रियासत के पास 150 से अधिक ताम्रपत्र जो है वो वहां पे मिले। ठीक है, सत्य सुलेख है, इसमें लगभग कितने मोहम्मडल यानी मुस्लिम काल के भी पहले के हैं। ठीक है, यानी मुस्लिम काल से भी पहले के हैं। तो यहाँ पे कितने मिले थे? 150 से अधिक जो है ताम्रपत्र मिले थे। तो कितने जो थे आपके पास मुस्लिम काल से पहले के भी वहां पे प्रेजेंट थे? ऑप्शन से शून्य, दो, पाँच, सात। राइट आंसर शून्य, यानी वो शून्य, कोई नहीं था वहां पे। ठीक है, निम्नलिखित में से किस रियासत के पास 150 से अधिक ताम्रपत्र थे, यानी ताम्रपत्र हैं करंटली भी वो प्रेजेंट है। ठीक है, जैसे चंबा, कांगड़ा, बुशहर, सिरमौर। तो वो कौन से आपके पास? वो है चंबा के। नेक्स्ट है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के राणाओं और ठाकुरों के बारे में कौन सी मुख्य सूचना स्रोत है, यानी जो मेनली आपके पास कौन से ऐसे मुख्य स्रोत है जहां से हिमाचल के जो ठाकुर हो गए, राणाज हो गए, उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। अगर जैसे आपके पास यहाँ पे रजत रगिनी हो गई, बैजनाथ की प्रशस्तियाँ आपके पास हो गई, चंबा रियासत में पाए जाने वाले शिलालेख आपके पास हो गए, सभी, तो सभी के सभी जो है वो सही आंसर है। तो उपयुक्त सभी जो है इसके राइट आंसर हो गए। ठीक है, चाहे आपके पास रजत गिन्नी हो गई, चाहे बैजनाथ की प्रशस्तियां आपके पास हो गई, है ना। एक ताम्रपत्र के अनुसार विक्रमी संवत 1717 चंबा शहर शक संवत के अनुसार किस वर्ष में पड़ता है? तो वो किसके अनुसार किस वर्ष में पड़ता है? पंद्रह सौ बासी ईस्वी में। ठीक है, ये क्वेश्चन सारे प्रीवियस ईयर एग्जाम के हैं। ठीक है, तकली चांबे के सॉरी तांबे के सिक्के जो 10वीं शताब्दी के आसपास मौजूद थे, हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित हैं? क्या कह रहे हैं आपके पास, जो चकली तांबे के जो सिक्के थे 10वीं शताब्दी के आसपास मौजूद थे, वो हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित थे? वो कौन से क्षेत्र से संबंधित थे? चंबा क्षेत्र से। हिमाचल प्रदेश के हिमाचल प्रदेश में प्राचीन अभिलेख किस एक प्राचीन लिपि में उत्कृष्ट नहीं किए गए हैं? वो कौन सी लिपि है आपके पास जिसमें वो नहीं है? वो इंडो ग्रीक में नहीं है, बाकी वो सभी में आपको देखने को मिल जाएंगे। ब्राह्मी में भी मिल जाएंगे, शारदा में मिल जाएंगे, नागरी में भी वो आपको देखने को मिल जाएंगे। सोहन घाटी जो चालीस हजार वर्ष पूर्व पुराने औजारों की खुदाई के लिए कभी फेमस प्रसिद्ध हुआ करती थी, अब कहाँ स्थित है? वो पाकिस्तान में चली गई। सोहन घाटी जो है कहाँ चली गई है? पाकिस्तान के अंदर। औदुम्बरों शासकों के सिक्कों पर कौन सी आकृति पाई गई है? उनके जो सिक्के वहां पे त्रिशूल की आकृति मिली है। कौन सी? त्रिशूल की आकृति। बीसवीं शताब्दी में कुलिंद राजाओं के सिक्के किन स्थानों पर प्राप्त किए गए? तो वो मिले थे आपके पास अंबाला व सहारनपुर। तो सी जो है इसका राइट आंसर है। कुलिंदों के सिक्कों पर किसकी आकृति जो है वो पाई जाती है? उनके पास जो भगवान शिव है प्लस जो त्रिशूल है साथ में उनकी आकृति होती है, तो त्रिशूल के साथ भगवान शिव की आकृति वहां पे पाई जाती है। कांगड़ा के पटियार और कनिहारा के प्राचीन चिट्ठानी शिलालेख किस लिपि में है? वो कौन सी लिपि में है? बेसिकली ब्राह्मी एंड जो खरोष्टी लैंग्वेज है उसमें वो स्पेशली आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आज हम इतने ही क्वेश्चंस करेंगे, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, फर्स्ट लेक्चर्स है तो थोड़ा सा कम ही हम यहाँ पे आपके लिए लेकर आए हैं। ठीक है, इलेवन क्वेश्चन है, थोड़ा सा समझने वाले क्वेश्चन है, तो इनको स्टडी करो, है ना। पीडीएफ फाइल हम एप्लीकेशन के जो फ्री सेक्शन है वहाँ पे अपलोड कर देंगे, तो वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। ये फाइल्स वन वीक में जैसे सैटरडे को सारी अपलोड हो जाएगी जो एक वीक की होगी, देन फिर आप कंबाइन फॉर्मेट में उनको वहाँ पे देख सकते हैं। ये क्लासेस आपको हमारे यूट्यूब चैनल प्लस जो हमारा फेसबुक पेज है VR Academy का, वहाँ पे मिल जाएंगी। तब तक के लिए thank you and have a nice day.